Hello guys, welcome to all competitive exam. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके HPSSC द्वारा प्रीवियस एग्जाम से पूछे गए हैं और आपको ये आने वाले एग्जाम में भी काफ़ी हेल्प करेंगे। सो अगर आप चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सो आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, किसी वस्तु का भार कम से कम हो जाएगा जब उसे रखा जाता है। तो बताइए इसका क्या आंसर होगा। वस्तु का भार सबसे कम कहां पर होता है? तो आपका ऑप्शन है north pole, south pole, equator, the centre of the earth. तो बताइए इसका क्या आंसर है। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर डी, पृथ्वी के केंद्र पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्प्रिंग के निर्माण के लिए निम्न में से किसको प्रायिकता दी जाती है? आपके ऑप्शन है पीतल, ताम्र, स्टील, लोहा। तो बताइए इसका क्या आंसर है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, स्टील। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए दिया आपको पीतल। तो पीतल किससे बनता है? तो पीतल बनता है तांबा और जस्ता से। किससे? तांबा और जस्ता से। ठीक है, और कांसा किससे बनता है? तो कांसा बनता है तांबा और टीन से। किससे? तांबा और टीन से। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अवतल लेंस को निम्न नाम से भी जाना जाता है। तो बताइए इसका क्या आंसर होगा। आपका ऑप्शन है अभिसारी, अपसारी, साधारण लेंस, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका क्या आंसर है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी, अपसारी लेंस। कौन सा? अपसारी लेंस। और अवतल दर्पण कहाँ प्रयोग होता है बताइए? तो अवतल दर्पण लगा होता है गाड़ियों के हेडलाइट में। कहाँ पर? गाड़ियों के हेडलाइट में। ठीक है, गाड़ियों के बैक व्यू को देखने के लिए कौन सा दर्पण लगा होता है? तो आपका आंसर होगा उत्तल दर्पण यानी कॉन्वेक्स मिरर। ठीक है, और हमारी आंखों में कौन सा लेंस होता है बताइए? तो इसमें होता है उत्तल लेंस। कौन सा? उत्तल लेंस। और कितने पिक्सल का होता है? तो ये होता है 576 मेगापिक्सल। कितना? 576 मेगापिक्सल। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे भोर का तारा कहा जाता है? तो काफी इजी क्वेश्चन है, बताइए इसका क्या आंसर है। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, शुक्र। ठीक है, और सबसे गर्म प्लेनेट और शाम का तारा या फिर भोर का तारा भी इसे ही कहा जाता है। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए सौरमंडल में ऐसे कौन से ग्रह हैं जिनके कोई भी सैटेलाइट नहीं है, तो आपका आंसर होगा बुध और शुक्र। बुध और शुक्र के कोई भी सैटेलाइट नहीं है। पृथ्वी के कितने सैटेलाइट है? पृथ्वी के हैं एक सैटेलाइट, और कौन सा है? तो ये है चंद्रमा। ठीक है, और मंगल में दो सैटेलाइट है, कौन कौन से? इसमें है फोबोस और डिमोस। ठीक है, और सबसे ज्यादा किसके हैं? तो सबसे ज्यादा है सैटर्न के यानी शनि के। कितने हैं टोटल? ये है 82। कितने? 82।
और बृहस्पति में कितने हैं? तो बृहस्पति में है 79। ठीक है, कितने? 79। तो आपको यहां से ये सब याद रखना है। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूपट्टी पर सर्वाधिक बहुलता से पाई जाने वाली धातु है। आपका ऑप्शन है स्वर्ण, रजत, ताम्र, एल्यूमिनियम। तो बताइए इसका क्या आंसर है? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर डी एल्यूमिनियम। कौन सा? एल्यूमिनियम। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लास को निम्न के रूप में उत्तम व्याख्यायित किया जाता है। Glass is best described as an. आपका ऑप्शन है solid, liquid, super cooled liquid, ठोस, द्रव, अतिशीतित द्रव, अधिधारण यौगिक। तो बताइए इसका क्या आंसर है? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी अतिशीतित द्रव, सुपर कोल्डेड लिक्विड। ठीक है, और पानी की कितनी अवस्थाएं होती है? तो मेनली इसकी होती है 3 अवस्थाएं। तो ये होती है ठोस, द्रव और गैस। तो इसकी चौथी अवस्था कौन सी है? तो चौथी अवस्था इसकी प्लाज्मा। कौन सी? प्लाज्मा। तो आपको यहां से ये भी याद रखना है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेलुलोज is an. Cellulose एक है। तो बताइए सेलुलोज क्या है? प्रोटीन है, वसा है, हार्मोन है, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका क्या आंसर है? तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला आजार बीमारी का वाहक है। तो आपका ऑप्शन है ड्रैगन फ्लाई, मच्छर, सैंड फ्लाई, हाउस फ्लाई। तो बताइए इसका क्या आंसर है? तो इसका राइट आंसर होगा option number C sand fly. कौन? सैंड फ्लाई। ठीक है, और काला आजार बीमारी किसके कारण होती है बताइए? तो ये होती है प्रोटोजोआ के कारण। किसके कारण? प्रोटोजोआ के कारण। ठीक है, प्रोटोजोआ से होने वाले कुछ रोग है, इसको याद रखने की एक ट्रिक है। आपकी ट्रिक है पप्पू काम पर सोता है। क्या? पप्पू काम पर सोता है। तो प से हो जाएगा आपका पायरिया। ठीक है, प से होगा पायरिया, क से होगा आपका कालाजार। ठीक है, और प से होगा आपका पेचिस। कौन सा? पेचिस। और सोता से होगा आपका निद्रा रोग। ठीक है, तो आपको यहां से ये सब याद रखना है। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपीकल्चर का संबंध है। तो आपका ऑप्शन है मधुमक्खी, मत्स्य, रेशम कीड़े, लाख जीवाणु से। तो बताइए इसका क्या आंसर है? तो राइट आंसर होगा इसका मधुमक्खी से। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी दिया आपको मत्स्य। तो मत्स्य के पालन को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं हम पीसी कल्चर। क्या कहते हैं? पीसी कल्चर, ठीक है। और रेशम कीड़े के उत्पादन को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं हम सेरी कल्चर। कौन सी? सेरी कल्चर, ठीक है। तो आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, डिप्थीरिया से प्रभावित अंग है। तो आपका ऑप्शन है वृक्क, फेफड़ा, हृदय, ग्रीवा। तो बताइए इसका क्या आंसर है, बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, थ्रॉट। कौन सा? थ्रॉट, ठीक है। तो ये थे दोस्तों आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करें। सो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।